Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग पहुँच गए हैं आज एट्थ क्लास के लास्ट चैप्टर पर। चैप्टर का नाम है राजस्थान में कला एवं संस्कृति। तो देखिए धीरे धीरे हमने सिक्स क्लास को complete किया, सेवन्थ को complete किया और एट्थ जो है वह भी हमारी हमने complete कर ली है, ठीक है। उसके बाद हम एट्थ क्लास के क्वेश्चन आंसर भी करेंगे। तो जो भी बच्चे नए हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको पता लग सके कि आगे कौन सा वीडियो जो है वो आने वाला है, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करिए ताकि सभी लोगों को पता लग सके कि उनको अपने एग्जाम के लिए कौन सी बुक जो है वो पढ़नी है। कई बच्चे जो है अभी भी डाउट में हैं, NCERT पढ़ें या RBSE पढ़ें। देखिए जो मैटर आपको RBSE में मिलेगा NCERT में नहीं मिलेगा। NCERT बुक जो है वो आप पढ़कर देखिएगा, एक चैप्टर आप पढ़ेंगे आपको नौ दस क्वेश्चन से ज्यादा नहीं वहां निकलेंगे। वहां पर कहानियों के माध्यम से जो है वो चीजें बताई जा रही हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा अलग तरीका है RBSE से NCERT का, लेकिन आप लोगों को यदि बाद में टाइम मिले तो आप NCERT को पढ़िएगा, तब आपको ऐसा महसूस होगा कि हमने तो इससे बढ़कर जो है वो पढ़ लिया है। तो यहाँ पर जो भी बुक मैंने आपको बताई है उन्हीं बुक को आप फॉलो करें, एग्जाम आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो देखिए मैंने आपको बताया है कि RBSE की जो बुक्स हैं आपकी सिक्स से लेकर टेंथ तक की आप रीट के एग्जाम के लिए अच्छे से आप पढ़ लें, ठीक है। उसके क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो भी मैंने आप लोगों को पीडीएफ के माध्यम से उपलब्ध करवाई हुई है जिन बच्चों ने ली है। और उसके बाद hamara rajasthan जो कि न्यू NCERT बुक जो है उसी में शामिल है। तो NCERT की जो बुक, बुक जो कि सभी जगह चल रही है और उसके साथ जो hamara rajasthan है, तो hamara rajasthan वाली बुक हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। rajasthan का जीके ऐसा कोई एग्जाम नहीं है आप लोगों का जहां प्रश्न ना आता हो। यहाँ rajasthan का जीके तो आपको लगभग पढ़ना ही है। आप खुद सोचिए आरएएस के एग्जाम में प्री में लगभग पचास क्वेश्चन जो हैं, शायद पचास क्वेश्चन जो हैं वो यहीं से आते हैं rajasthan के जीके से। तो सोचिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो रहता है ये बुक्स। तो बार-बार ये बोलती हूँ, जिनको समझ में आता है वो पढ़ते हैं, जिनको नहीं समझ में आता है और अपना ज्ञान लगाते हैं तो वो लोग पीछे रह जाते हैं, क्योंकि उनका काम होता है कि जब टाइम निकल जाता है तो ढेर भर बुक जो है वो इकट्ठी कर लेंगे, ना तो बुक पढ़ पाएंगे, पैसे भी वेस्ट कर देंगे। यहाँ इस चैनल के माध्यम से ज्यादा से ज्यादा जो है बच्चों को प्रॉफिट मिले पढ़ाई के लिए, वो मैं यहाँ पर आप लोगों को उपलब्ध करवाती हूँ। आप किसी भी कोचिंग में चले जाएं, वहां आपको ये चीजें नहीं मिलने वाली हैं। चाहे तो आप करके देख लीजिए, मुझे पता है कि आप लोग क्या पढ़ेंगे, वही मैं आप लोगों को पढ़ा भी रही हूँ, ठीक है। और देखिए ना ही मैं आप लोगों को कोर्स में भी फालतू जो है वो चीज़ें करवा रही हूँ कि आप लोग जो है गोल गोल घूम जाएं। बुक्स से ही सब चीज़ें जो है वो आपको प्रोवाइड करवाई जा रही हैं। तो जिन बच्चों को नहीं पता है, जो पहली बार जो है वो यहाँ चैनल से जुड़ते हैं, तो उनको मैं बता दूं कि हम लोगों ने 2nd grade का जो है कोर्स स्टार्ट किया हुआ है। rajasthan का जीके लगभग जो है history वो पूरी होने वाली है, ठीक है। रीट का जो कोर्स है वो भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि एसएसटी का, RBSE की जो बुक्स हैं उनके बनाए हुए क्वेश्चन जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल हैं, तो वो भी उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। जो भी इंटरेस्टेड हो तो वो लोग सबसे पहले जानिए चीज़ को और उसके बाद जो है वो परचेस करिए। सबसे पहले आपका जानना जरूरी है, ठीक है। कुछ बच्चे बिना जाने जो है वो कोर्स ले लेते हैं, तो ऐसा नहीं करना है, पहले कोर्स को जानिए। डेमो क्लास जो है वो भी मैं आप लोगों को दे चुकी हूँ 2nd grade की। रीट में जो क्वेश्चन जो है वो किस तरीके के यहाँ पर चैप्टर में हर एक पैराग्राफ में जितने क्वेश्चन आ सकते हैं वो क्वेश्चन आंसर जो है वो सीरीज आप लोगों को उपलब्ध कराई जा रही है। वो भी आप चेक कर लें कि कैसे आपको मिल रही है, क्या आपका नुकसान तो नहीं हो रहा है। यहाँ आपको बहुत ज्यादा फायदा हो रहा है, ठीक है। यहाँ से आपको डबल जो है वो पैसा, डबल जो है समय आप लोगों को खर्च करना होगा जब आप लोग तैयारी कर पाओगे। तो बिल्कुल सिंपल सी बात जो है सरल शब्दों में मैंने आप लोगों को बार-बार बताई भी है, ठीक है। तो जो लोग इंटरेस्टेड हो तो वो लोग बिल्कुल जो है वो ज्वाइन करें। तो इससे पहले चैप्टर जो है वो पढ़ाऊं मैं, तो लास्ट चैप्टर में से ही एक क्वेश्चन आपसे पूछ लेते हैं। तो क्वेश्चन जो है वो ध्यान से सुने। rajasthan का पहला ग्राम न्यायालय कहाँ खोला गया? ठीक है, rajasthan का पहला ग्राम न्यायालय कहाँ खोला गया है? तो इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे देखेंगे। जितने बच्चे जो हैं चैप्टर पढ़ रहे हैं यहाँ पर, तो उन सबको आंसर देना बहुत जरूरी है, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आ सकता है, चाहे रीट हो, 2nd grade हो, 1st grade हो। तो आंसर आप दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। rajasthan में कला एवं संस्कृति। rajasthan में कला का इतिहास मानव सभ्यता के इतिहास के साथ जुड़ा हुआ है। खुदाई से प्राप्त अवशेषों से यहाँ की कला के क्रमिक विकास को सहज ही समझा जा सकता है, जैसे कि आहड़, कालीबंगा, पचमता, बागौर, गिलूंड, ओझियाना आदि गांव उल्लेखनीय सभ्यताओं के केंद्र रहे हैं। तो जब हम सभ्यताओं के बारे में पढ़ते हैं तो वहां हम ये देखते हैं कि जो कला है वह प्राचीन काल से ही चली आ रही है और खुदाई से प्राप्त अवशेषों से हमें इनकी जानकारी भी मिलती है। तो देखिए 2nd grade जो है वहां पर तो आपके केवल चार सभ्यताएं जो हैं वही आपको पढ़नी है।
कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर और बैराट सभ्यता, ठीक है। तो 2nd grade में चार ही सभ्यताएं हैं, जबकि रीट में आपको सारी सभ्यताएं जो है वो पढ़नी है। सुरक्षा एवं जीवन उपयोगी साधनों को ध्यान में रखते हुए प्राय नदियों, तालाबों और पहाड़ियों या उनके बीच जो है वो गांव बसाए जाते थे, ठीक है, ताकि जो है यहाँ पर जीवन उपयोगी साधन एक तो मिल सके, क्योंकि नदियां हैं वहां से हमें जल की प्राप्ति हो, तालाबों से प्राप्ति हो, पहाड़ियों से जो है बहुत सारी जड़ी बूटियां जो हैं, बहुत सारी चीजें जो हैं यहाँ प्राप्त हो सकें, ऊपर से सुरक्षा हो सके। मकान प्राय जो है वो पहले केलू या घास फूस के ढके कच्चे मकान होते थे। जो भी गरीब होते थे उनके मकान तो इसी प्रकार के होते थे, और जो समृद्ध व्यक्ति होते थे उनके घर में पट्टशाला, ढालियां, पशुओं का छप्पर जो बनाते हैं घास फूस से ही बनाया जाता है पशुओं का, अन्न के कोठे आदि होते थे। नगर या कस्बों की बसा, बसावट सुनियोजित होती थी। नागदा, चीरवा, कल्याणपुर आदि कस्बे घाटियों, पहाड़ियों या जंगल से घिरे स्थान में बसाए जाते थे। तो ये क्या है कस्बे जो कि उस समय घाटियों, पहाड़ियों और जंगल से घिरे और यहाँ पर यहाँ लोग जो है वो आकर बसे। नगर में मंदिर, महल, भवन, परकोटा, जलाशय, सड़कों की व्यवस्था होती थी, जैसे देलवाड़ा, इंगोद। तो पुराने समय की बातों को ये बता रहे हैं कि जो कला है, जो संस्कृति है, वह अभी से नहीं है बल्कि प्राचीन काल से ही चली आ रही है। राजस्थान स्थापत्य कला का धनी है। यहाँ के स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताओं में दुर्गों का निर्माण, हवेलियों का स्थापत्य और मंदिरों का स्थापत्य बेजोड़ है। आमेर, बूंदी, अजमेर, उदयपुर, जैसलमेर, कुंभलगढ़ आदि उल्लेखनीय है, ठीक है। तो यहाँ आपको बहुत ज्यादा जो है वो दुर्ग, हवेलियां, मंदिर जो है वो मिलेंगे। तो सबसे पहले है कला की दृष्टि से दुर्ग, दुर्ग यानी किले। दुर्ग प्राय सामरिक दृष्टि से और सुरक्षा के लिए बनाए जाते थे। तो जो राजा महाराजा होते थे तो वो लोग अपनी प्रजा और खुद की सुरक्षा के लिए दुर्गों का निर्माण करवाते थे। राजस्थान को दुर्गों की भूमि कह दिया जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, यानी कोई बड़ा चढ़ाकर बात नहीं होगी। पूरे हिंदुस्तान में यदि देख लिया जाए तो आपको राजस्थान में ही सबसे ज्यादा जो है वो किले मिलेंगे। सुरक्षा की दृष्टि से दुर्ग ऊंची पहाड़ियों पर, गहरी नदियों के किनारे, मैदानी भागों में बनाए जाते थे। दुर्ग के निकट प्राय गहरी खाइयां भी बनी होती थीं, जिनमें पानी भरकर जहरीले जानवर छोड़कर शत्रु को रोका जाता था। तो ऐसे दुर्ग जो है वो पारिखा या पारिक दुर्ग कहे जाते थे, ठीक है। तो दुर्गों को भी इस तरीके से बनाया जाता था कि वहाँ की जो जनता है उसकी सुरक्षा हो सके। दुर्ग इतनी ऊंचाई पर बनाए जाते थे कि दुश्मन इतनी आसानी से ना पहुँच सके। उनके किनारे पे जंगल, बहुत बड़े पहाड़ जो हैं वो इस तरीके से होते थे, आसानी से दुश्मन ना आ पाए, ठीक है। और जो पारिख दुर्ग होते थे उनके जो है चारों तरफ जो है वो गहरी खाइयां जो है वो बनाई जाती थी। कई दुर्ग ऐसे होते थे जिनके किनारे पर जो है वो जल भर दिया जाता था, जिससे कि क्या है, सुरक्षित जो है वह दुर्ग रह सके। दुर्ग शासकों के आवास, सेना, जन सामान्य के लोगों के रहने के लिए भी सुरक्षित स्थल थे। दुर्ग में कृषि, खाद्य भंडारण, वापी, कुंड, जलाशय इत्यादि की पर्याप्त व्यवस्था होने के कारण सैनिक योद्धा कई महीनों तक दुर्ग के सभी मार्ग बंद कर शत्रु सेना को छकाते रहते थे, ठीक है। तो जहां पर शत्रु जो है वह डेरा जमा कर बैठ जाता था तो इतनी ज्यादा परेशानी जो है दुर्ग में रहने वाले लोगों को नहीं होती थी, क्योंकि दुर्ग इस हिसाब से बनाए जाते थे कि वहां पर जो है वो पानी की व्यवस्था जो है उपलब्ध है, खेती वहां पर जो है उनको सभी प्रकार के जो सामान है वहां मिल सकें, ठीक है। तो वो लोग जो है वो शत्रुओं को परेशान कर देते थे, वो डेरा जमा कर रहते थे और उसके बाद वो उनको वापस जाना पड़ता था। राजस्थान में प्राय दुर्ग के लिए किला तथा गढ़ शब्द का प्रयोग भी किया जाता है। जैसे हम सुनते हैं चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, ठीक है। तो गढ़ क्या है? किला है। बूंदी दुर्ग, बूंदी शहर के उत्तरी छोर की पहाड़ी पर तेरह सौ चौवन ईस्वी में राव बर सिंह ने बूंदी दुर्ग को बनवाया था, ठीक है, याद रखें। दुर्ग के चारों तरफ सुदृढ़ परकोटा बना हुआ है। छत्रसाल महल, यंत्रशाला, बादल महल, अनिरुद्ध महल को भित्ति चित्र देखते ही बनते हैं। भवनों की छतरियां, दरबार हॉल की अलंकृत स्तव्य स्थापत्य कला अनुपम है। ये सभी चीजें जो हैं वो मैं आप लोगों को बहुत अच्छे से क्वेश्चन आंसर के माध्यम से याद करवा दूंगी। आप लोग क्वेश्चन आंसर सीरीज को पढ़ेंगे तो आपको ये चैप्टर जो है वो सभी चैप्टर जो है वो इतने अच्छे तरीके से याद हो जाएंगे, बार-बार इनकी रिवीजन भी हो जाएगी, बाद में test भी लिए जाएंगे, जिससे कि आपके एग्जाम के आने तक आप लोग बहुत परफेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए लोहागढ़ दुर्ग। इस दुर्ग का निर्माण भरतपुर के जाट वंश के महाराजा सूरजमल ने करवाया था। किसने करवाया था? सूरजमल ने। इसके चारों ओर मिट्टी की दोहरी प्राचीर बनी हुई है, इसीलिए इसे मिट्टी का दुर्ग भी कहा जाता है, ठीक है, याद रखें। मिट्टी का दुर्ग किसे कहते हैं? लोहागढ़ को। इस पर कई आक्रमण हुए लेकिन कोई भी नहीं जीत पाया, तो इसीलिए इसे अजय दुर्ग भी कहते हैं। तो लोहागढ़ दुर्ग, मिट्टी का दुर्ग, अजय दुर्ग इसी को कहा जाता है, जिसका निर्माण जो है वो जाट वंश के महाराजा सूरजमल ने करवाया था, ठीक है।
तो ये तो है बूंदी दुर्ग का चित्र। और देखिए लोहागढ़ जिसकी जो है दोहरी प्राचीर है, ठीक है, ये लोहागढ़ दुर्ग है जो कहाँ है? भरतपुर में। किसने बनवाया? भरतपुर के जो महाराजा हैं सूरजमल ने। रणथंभौर दुर्ग, ऊँची पहाड़ी के शिखर पर रणथंभौर का दुर्गम व दुर्भेद्य दुर्ग स्थित है, यानी इसको भेदा नहीं जा सकता, इतनी ऊंचाई पर पहाड़ी पर ये बना हुआ है और बहुत ही दुर्गम यानी कठिन रास्तों से होकर यहाँ पर पहुँचना पड़ता है। बताया जाता है कि इस दुर्ग का निर्माण चौहान वंशीय शासकों ने करवाया था। इस दुर्ग में नौलखा दरवाजा, हमीर महल, बत्तीस खंभों की छतरी आदि प्रमुख ऐतिहासिक स्थान हैं। यहाँ पर त्रिनेत्र गणेश जी का मंदिर भी है और वर्तमान में यह दुर्ग तथा आसपास का वन क्षेत्र रणथंभौर बाघ परियोजना में आ जाने से इसके जीर्णोद्धार, संरक्षण एवं सुरक्षा पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। तो ये था रणथंभौर दुर्ग। नेक्स्ट देखें जालौर दुर्ग। पश्चिमी राजस्थान में सोनगरा चौहानों के शौर्य का प्रतीक जालौर दुर्ग अपनी प्राचीनता व सुदृढ़ता के लिए सुप्रसिद्ध है। पश्चिमी अरावली श्रृंखला की सोनगिरी पहाड़ी पर खड़े इस दुर्ग में चार दरवाजे हैं। तो जालौर दुर्ग जो है वो किस पहाड़ी पर है? सोनगिरी पहाड़ी पर। इसके चार दरवाजे हैं और इसका निर्माण किसने करवाया? दसवीं शताब्दी में परमार राजाओं धारावर्ष और मुंज ने करवाया। दुर्ग में कुएँ हैं, कुंड हैं, मंदिर हैं, दरगाह हैं। तो दुर्ग इस तरीके से बनाए जाते थे कि वहाँ पर सारे साधन जो हैं वह उपलब्ध हो सके। नेक्स्ट देखिए चित्तौड़गढ़, ठीक है, तो गढ़ तो यहाँ पहले ही लगा हुआ है, तो दुर्ग जो है उसके लगाने की जरूरत नहीं है। मध्यमिका नगरी के पतन के बाद चित्रकूट पहाड़ी पर सातवीं सदी में दुर्ग की नींव रखी गई। किसकी? चित्तौड़गढ़ की। कालांतर में प्रतिहार, चालुक्य, परमार तथा सिसोदिया शासकों द्वारा समय समय पर विकास और विस्तार होता रहा। अब ये भी होता था कि कई जो हैं शासक जो हैं दुर्ग पर आक्रमण करते रहते थे, क्योंकि वहाँ पर उस समय ऐसा होता था कि जो भी इस दुर्ग को जीत लेगा वही सबसे शक्तिशाली शासक कहलाएगा। तो यहाँ पर समय समय पर जो है वो शासक आते रहे। पहले प्रतिहार, चालुक्य, परमार और फिर सिसोदिया शासक जो है आए और फिर यहाँ पर इन्होंने इस दुर्ग का विकास भी करवाया। यह दुर्ग मत्स्याकार पहाड़ी पर बना हुआ है, जो दुर्ग सुदृढ़ प्राचीर से घिरा हुआ है। इस दुर्ग में सात प्रवेश द्वार हैं तथा राजमहल, कलात्मक मंदिर, जलाशय आदि बने हुए हैं। दुर्ग पर बने प्राचीन तीर्थ स्थल गौमुख कुंड के उत्तर पूर्वी कोण पर कुंभा ने, महाराणा कुंभा ने कीर्ति स्तंभ जो है वो बनवाया। देखिए यहाँ कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ एक ही है। कई बच्चे जो हैं वो कीर्ति स्तंभ को अलग समझते हैं और विजय स्तंभ को अलग समझते हैं, एक ही है, ठीक है। एक जो आप देखते हैं जैन कीर्ति स्तंभ वो अलग है।
तो यहाँ पर केवल है कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ, जो कि सैतालीस फीट वर्गाकार है 10 फीट ऊँची जगती चबूतरा पर 122 फीट की ऊंचाई के लिए नौ खंडों का स्मारक है, ठीक है? आप 122 सुनेंगे 125 सुनेंगे तो इतना ज़्यादा यहाँ पर आप परेशान ना हो। जो अपने स्थापत्य में बेजोड़ है। नौ खंडों के विजय स्तंभ में असंख्य देवी देवताओं की मूर्तियाँ उत्कीर्ण हैं। इसीलिए इसे क्या कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे देवी देवताओं की मूर्तियाँ जो है उत्कीर्ण की गई हैं, इसीलिए इसे भारतीय भारतीय मूर्ति कला का शब्दकोश भी कहा जाता है। तो ये रहा चित्तौड़गढ़ दुर्ग, ठीक है? चित्तौड़गढ़। नेक्स्ट देखें कुंभलगढ़। कुंभलगढ़ का दुर्ग तो यहाँ पर देखिए बार बार दुर्ग शब्द आता है तो मुँह से भी यही शब्द निकलता है, कुंभलगढ़ दुर्ग। लेकिन फिर भी समझने वाली बात मैंने आपको बता दी है कि कुंभलगढ़ है तो आगे दुर्ग लगाने की आवश्यकता नहीं है। कुंभलगढ़ जो है वो छोटी बड़ी पहाड़ियों से मिलकर बना है तथा घाटियों एवं बीहड़ जंगलों से घिरा होने के कारण एकाएक नज़र नहीं आता है। तो ये एक छुपा हुआ है, यानी छोटी बड़ी पहाड़ियाँ जो है इसके चारों तरफ़ बनी हुई हैं तो ये इतनी जल्दी आसानी से नज़र नहीं आता है। इसीलिए सबसे ज़्यादा सुरक्षित दुर्ग जो है इसको मानते हैं। इस दुर्ग को कुंभलमेर भी कहा जाता है। किसी प्राचीन अवशेष पर इसका पुनः निर्माण हुआ। इसे नवीन परिवर्तित स्वरूप प्रदान करने वाले कौन थे? राणा कुंभा। तो राणा कुंभा के बारे में तो कहा गया है कि इन्होंने बहुत सारे दुर्गों का निर्माण करवाया। सबसे ज़्यादा दुर्गों का निर्माण जो है इन्होंने ही करवाया। इन्होंने अपने प्रसिद्ध शिल्पी मंडन के नेतृत्व में चौदह ईस्वी में कुंभलगढ़ का निर्माण करवाया। किससे? मंडन के नेतृत्व में। नौ पोलों यानी नौ दरवाजों से युक्त दुर्ग के चारों ओर घुमावदार, सुदृढ़ एवं चौड़ी दीवार बनी हुई है एवं दीवार के नीचे गहरी खाइयाँ हैं। तो देखो कितने अच्छे तरीके से जो है ये गढ़ बनाया। दुर्ग में समतल भूमि पर निर्मित स्थापत्य कला के नमूने अनूठे हैं, जैसे नीलकंठ महादेव का मंदिर यज्ञ वेदी के साथ ही कई जैन मंदिर, झाली बाव बावड़ी, मामादेव महादेव का कुंड, मामादेव का कुंड या महादेव का कुंड, कुंभ स्वामी नामक विष्णु मंदिर, रायमल के पुत्र पृथ्वीराज इनका स्मारक है। दुर्ग का सर्वाधिक उच्च भाग कटारगढ़ कहलाता है। यही महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। कई क्वेश्चन जो हैं वो इस पैराग्राफ में छुपे हुए हैं, ठीक है। ऊपर के पैराग्राफ तो इम्पोर्टेंट ही था और इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चन जो हैं वो छुपे हुए हैं। छोटा सा ही क्वेश्चन यहाँ से पूछ लें कि जो रायमल के पुत्र पृथ्वीराज थे, इनका स्मारक जो है वो किस दुर्ग में है, ठीक है। बहुत सारे दुर्ग पढ़े हैं तो ध्यान नहीं आएगा जब तक आप इन चीजों को ध्यान से नहीं पढ़ोगे। और जो दुर्ग का सबसे ऊँचा भाग है कटारगढ़, ठीक है, तो यहाँ महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। सीमा और सामरिक दृष्टि से इस दुर्ग का बहुत बड़ा महत्व रहा है। किसका? कुंभलगढ़ का।
आमेर दुर्ग, ढूंढाड़ क्षेत्र का यह दुर्ग पर्याप्त सुरक्षित रहा है। महाराजा मानसिंह के काल से ही इस दुर्ग की स्थापत्य कला में विशेष उन्नति हुई। यहाँ की स्थापत्य कला में हिंदू और मुगल शैली का सुंदर समन्वय जो है वो देखने को मिलता है। ठीक है, तो अभी तक जो दुर्ग थे वो केवल राजपूत शासक जो थे उनके द्वारा ही बनवाया गया था। अब आमेर दुर्ग जो है यहाँ पर जो राजा मान सिंह जो है तो इनका समय जो है बीतता है मुगल शासकों के साथ। इनके समय में जो स्थापत्य कला थी उसमें हिंदू और मुगल शैली दोनों का समन्वय मिलता है। भवनों में जड़े शीशों की सुंदरता देखते ही बनती है। दुर्ग के प्रवेश द्वार गणेश गेट पर शीला देवी का प्रसिद्ध मंदिर बना हुआ है। तो यहाँ पर ये भी पूछा गया है एग्जाम में कई बार कि शीला देवी का मंदिर जो है राजा मान सिंह के समय किस दुर्ग में है? आमेर दुर्ग में। ठीक है, गागरोन का जल दुर्ग, तो गागरोन का जो दुर्ग है वह एक जल दुर्ग है क्योंकि इसके चारों ओर जो है वो जल भरा हुआ है। कहाँ पर है ये? ये राजस्थान का प्रसिद्ध जल दुर्ग है जो कि झालावाड़ जिले में स्थित है। यह दुर्ग दो नदियों काली सिंध और आहू नदी इनके संगम पर निर्मित है। गागरोन दुर्ग अपने प्राकृतिक वातावरण के साथ साथ रणनीतिक कौशल के आधार पर निर्मित होने के कारण प्रसिद्ध है। यह दुर्ग हिंदू मुस्लिम एकता का भी प्रतीक है। कौन सा? गागरोन दुर्ग। तो हमने मुख्य जो दुर्ग हैं वो हमने पढ़ लिए हैं और अन्य दुर्ग देखिए जिनका पूछा जा सकता है। राजस्थान में भी कई महत्वपूर्ण दुर्ग हैं और भी, जैसे जोधपुर का मेहरानगढ़ अपनी मजबूती व सुंदर राजप्रसादों के लिए सुप्रसिद्ध है। बहुत सुंदर सुंदर महल जो है वो यहाँ बने हुए हैं। बीकानेर का जूनागढ़ जो है रेगिस्तानी भूमि में बनने वाले दुर्गों में उत्कृष्ट है। दुर्ग के अंदर की स्थापत्य कला में मेहराब वाले दरवाजे मुगल प्रभाव के यथेष्ट प्रमाण हैं। जैसलमेर का सोनारगढ़ है तो ये पीले बलुआ पत्थर से बना होने के कारण सूरज की रोशनी पड़ने पर ये सोने जैसा चमकता है, इसीलिए इसे सोनार किला या द गोल्डन फोर्ट कहा जाता है। ठीक है, तो आज का चैप्टर हम यहीं पर समाप्त करते हैं। दुर्गों के बारे में हमने पढ़ लिया है और उसके बाद हम मंदिरों के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो राजस्थान का जीके जहां भी पूछा जाता है इस चैप्टर में से क्वेश्चन जो है वो आते ही हैं। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, मंदिर से स्टार्ट करेंगे। तब तक आप जो भी पढ़ाया गया है इसको आप एक बार पढ़िएगा। Thank you.